Welcome back to Streamers. तो आज मैं आप सबके लिए एक और कहानी लेके आई हूँ और इस कहानी का नाम है Chaiwaala. चाय तो पिए होगी, कोई नहीं, नहीं पी तो कहानी के मज़े ले लो, चाय पीते पीते या बिना चाय पीते पीते। तो कहानी कुछ ऐसी है कि एक समय की बात है, एक छोटे से शहर में एक Chaiwaala रहता था। वो अपना चाय का स्टॉल रेलवे के बाहर लगाता, यानी कि रेलवे स्टेशन के बाहर लगाता था। तो वहाँ बड़ी भीड़ भी आती, जगह जगह से लोग आते उसके चाय पीने के लिए। तो एक दिन एक ग्राहक ने पूछा, अरे मोहन चाय वाले, तुम अपनी चाय में ऐसा क्या डालते हो कि इतनी स्वादिष्ट बनती है? अब मोहन ने बोला कि मैं तो अपनी चाय जब मैं बनाता हूँ तो उसमें प्यार घोलता हूँ। तो वो ग्राहक मुस्कुराता हुआ चला गया। पर बात जो उसकी चाय की खासियत थी, जो उसकी चाय की मेन बात थी, जिसकी वजह से वो सबको पसंद आती थी, वो कुछ ऐसी थी कि वो अपने हाथों से कूट कर मसाले डालता था। ताज़ी चाय पत्तियाँ, ताज़े मसाले कूटे हुए, शहद और कई सारे हर्ब्स डाल के वो अपनी चाय बनाता था। उसके घर में पांच गायें थीं। उनसे दूध निकाल कर वो ताज़ा दूध डालता था, शुद्ध दूध डालता था। ऐसे ही चलता रहा। एक दिन वो रेलवे स्टेशन पे टिकट काउंटर पे एक उसी ग्राहक को नज़र आया तो वो पूछता है, तुम कहाँ जा रहे हो मोहन? तो मोहन बोलता, मैं ऐसे ऐसे करके दूसरे शहर में घूमने जा रहा हूँ, कुछ दिनों में वापस आ जाऊँगा। तो वो दूसरे शहर घूमने के लिए जाता है, वहाँ तरह तरह के मसाले भी खरीदता है वहाँ से। तो वहीं उसको एक मॉल नज़र आता है। वो सोचता है चलो मैं थोड़ा इस मॉल में घूम के आता हूँ। वो घूमने जाता है, वहाँ होती है एक चाय की दुकान। वो बोलता है ज़रा मैं भी इन शहर वालों की चाय पी के देखता हूँ। वो छोटा सा चाय का प्याला पच्चीस रुपए का था। वहीं जो मोहन रेलवे स्टेशन के बाहर अपनी चाय बेचता था वो पाँच रुपए का बड़ा कप होता था। पहले तो वो कप का साइज़ देख के सोच में पड़ गया, ये इतनी सी चाय। फिर वो चाय का एक घुट भरता है और वो इतनी कड़वी लगती है उसको कि वो सारा फू करके बाहर फेंक देता है। तो अब मोहन सोच में पड़ गया, मैं करूँ तो करूँ क्या, पी सकता नहीं हूँ मैं, इससे अच्छी तो मेरी चाय होती है हाथ की। वो जाता है काउंटर पे पैसे देने के लिए, वो पैसे बोलता है पच्चीस रुपये का प्याला था, पच्चीस रुपये। मोहन बोलता है पच्चीस रुपये की चाय, बेचारा आश्चर्यचकित रह गया। अगल बगल जो बाकी ग्राहक बैठे हुए थे वो मोहन को ऐसे देखते कि ये कहाँ से आया है जिसको पता नहीं है। तो मोहन ने भी शर्म के मारे उसको बिना कुछ कहे पच्चीस रुपए दे दिए। अब वो वापस आ रहा होता है अपने शहर में। तो वो वापस आते हुए सोचता है कि मैं तो बेवकूफ़ इंसान हूँ, मैं इतना बड़ा चाय का प्याला इतना अच्छा चाय के टेस्ट के साथ सिर्फ पाँच रुपए में बेचता हूँ। अगर मैंने उस चाय का दाम अच्छा रखा होता, पच्चीस, तीस, पैंतालीस रुपए रखा होता, तब तो मैं कितना अमीर होता। मेरी भी शहर में एक बड़ी सी दुकान होती जिसमें मैं लाट साहबों के जैसे चाय बेच रहा होता, कितना सुंदर होता। वो ये सोच रहा। वो वापस जाता है अगले दिन अपने चाय के स्टॉल पे, जो उसने पाँच रुपए की चाय लिखी हुई थी उसको मिटा कर पच्चीस रुपए की चाय लिखता है। चाय का प्याला छोटा करता है। शहर से लाए हुए रेडीमेड मसाले और चाय पत्ती यूज़ करने लगता है। तो वहीं दूध में मिलावट करके अपने दूध की बचत करता है। ग्राहक आते हैं, वह लोग सोच में पड़ते हैं कि ये क्या हो गया, मोहन ने सीधा पाँच से पच्चीस रुपये दाम बढ़ा दिया और चाय का प्याला भी छोटा कर दिया, ये क्या हुआ। वह लोग जाते हैं, चलो सोचते हैं हुआ होगा कुछ जो उसने किया। चाय की घुट पीते हैं, अब उसमें वो स्वाद रहा नहीं, क्योंकि उस चाय में वो बात ही नहीं रही, वो शुद्ध दूध हाथ के कुटे हुए मसालों वाली। तो वह लोगों ने को अच्छा नहीं लगा। तो वहीं अगले दिन एक नया चाय वाला उसके साइड में स्टॉल लगाता है, पाँच रुपए की चाय का प्याला। अब सारे उस मोहन के जो ग्राहक थे वो उसके तरफ जाने लग गए। तो मोहन बड़ा उदास हो गया। अब वहाँ से एक ग्राहक देखता है, मोहन का पुराना ग्राहक था, मोहन के पास आता है कि क्या हुआ। वो बोलता मेरे ग्राहक तो अब रहे नहीं, क्योंकि सब उस साइड जाने लग गए, अब मैं क्या करूँ। तो उस ग्राहक ने उसको बस इतना कहा कि पहले तुम चाय में प्यार मिलाते थे, अब तुम चाय में लालच मिलाते हो। जैसी तुम वापस से प्यार मिलाने लगोगे वैसे ही तुम्हारे चाय का स्वाद वैसा ही हो जाएगा और तुम्हारे ग्राहक भी वापस आ जाएंगे। मोहन दोबारा सोचता है, वो कहता है सच तो बात है, मैंने मिलावटखोरी करी है, मैंने अपने ग्राहकों को जो देवता के समान होते हैं उनको दुख पहुंचाया है। ये सोचने के बाद वो वापस से अपनी पच्चीस रुपए की चाय को पाँच रुपए की चाय करता है और पुराने तरीके से बनाना शुरू करता है। शहर से लाए हुए बाकी मसाले वो फेंक देता है। तो इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि लालच बुरी बला है और मिलावटखोरी हमें कभी नहीं करनी चाहिए। इसी के साथ ये व्लॉग यहाँ समाप्त होता है। धन्यवाद।